जिन मर्दों का पेट बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, बढ़े हुए पेट को दिनों में कम करने का एक बेहतरीन घरेलू टोटका आप सबके साथ में शेयर करने जा रही हूँ। अगर आप इस घरेलू टोटके को कुछ दिन के लिए इस्तेमाल कर लेते हैं तो ये जो आपका पेट ऐसे यूँ बाहर की तरफ निकला हुआ है फुटबॉल की तरह, ये आपका पेट अंदर चला जाएगा। ऐसे दिनों में आपका पेट अंदर चला जाएगा। ये बहुत ही आजमुदा घरेलू टोटका है जो आज आप सबके साथ में शेयर करने जा रही हूँ। बस डेली का एक बार आपने इस घरेलू टोटके को इस्तेमाल करना है और दिनों में आप खुद देखकर हैरान रह जाएंगे कि जो आपका पेट, आपने बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज की, आपने बहुत ज़्यादा भूख हड़ताल की, मतलब इतना सब कुछ मेहनत खज्जल खुआरी करने के बावजूद भी आपका बढ़ा हुआ पेट अंदर नहीं जा सका। और इस घरेलू टोटके के इस्तेमाल से जब आप देखेंगे ना कि आपका पेट ऐसे दिनों में अंदर जा रहा है तो आप खुद देखकर हैरान रह जाएंगे। और आज तक ये मैंने घरेलू टोटका जिसको भी बताया है और उसने हंड्रेड परसेंट मुझे साबित करके दिखाया कि इस घरेलू टोटके के इस्तेमाल से वाकई में रिज़ल्ट मिलता है। आप लोगों ने इस घरेलू टोटके को बस अपनी रूटीन में शामिल करना है। अब यहाँ पर मैं आपको हंड्रेड परसेंट दिन जो है कंफर्म नहीं कर सकती कि कितने दिनों में आपका पेट अंदर जाएगा, क्योंकि ये आपके पेट के ऊपर डिपेंड करता है और आपके इस्तेमाल करने के ऊपर डिपेंड करता है। बाकी इस घरेलू टोटके को सब लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जिस बंदे का जिस साइज़ का पेट होगा उसके मुताबिक टाइम लगेगा। इस बात को आप पहले अच्छी तरह से समझ लें। अगर आपका पेट नॉर्मल है तो एक महीना भी बहुत है। एक महीने के अंदर आपका पेट यूं गायब, पता ही नहीं चलेगा, ऐसे स्लिम स्मार्ट आपका पेट हो जाएगा। अगर आपका पेट का साइज़ थोड़ा बड़ा है तो उसके मुताबिक आपको टाइम लगेगा, डेढ़ महीना, दो महीने, तीन महीने। हार्डली तीन महीने के अंदर अंदर आप देखेंगे कि वाकई में आपका पेट गायब हो गया। मतलब जो बड़ा हुआ पेट है वैसे गायब नहीं हो गया, वैसे जो आप, आपका बड़ा हुआ पेट है फुटबॉल की तरह ऐसे तुंद बाहर की तरफ निकली हुई है, शर्मिंदगी का बाइस, ना बंदा पैंट पहन सकता है ना बंदा शर्ट पहन सकता है। शर्ट्स हैं तो वो बेकार हो गई हैं पड़ी पड़ी, पैंटें हैं तो वो इस पेट बढ़ जाने की वजह से बेकार हो गई हैं पड़ी पड़ी, मतलब कपड़े पहनने के काबिल ही नहीं रहे हैं। तो आप इस घरेलू टोटके को लाजमन इस्तेमाल कीजिएगा। बाकी इस घरेलू टोटके को सब लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें ऐसा नहीं है कि जिगर का मरीज़ नहीं इस्तेमाल कर सकता, मैदे का मरीज़ नहीं इस्तेमाल कर सकता, या शुगर का मरीज़ या ब्लड प्रेशर का मरीज़, ऐसा वैसा कोई चक्कर नहीं है। इस घरेलू टोटके को सब लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी इस घरेलू टोटके को इस्तेमाल करने के लिए सिर्फ और सिर्फ आपको दो चीज़ें चाहिए होंगी, और ये दो चीज़ें ऐसी हैं कि जो आपको शहर में, गांव में, दुनिया के किसी भी कोने में आपको बड़ी ही आसानी से ये दोनों चीज़ें मिल जाएंगी और आपको ऐसे इजीली मिल जाएंगी, चुटकियों में मिल जाएंगी। दुनिया की किसी भी कंट्री में आप हों, आपको ये बड़ी ही आसानी से दोनों चीज़ें मिल जाएंगी।
मज़ीद अब टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, बढ़ते हैं हम अपने आज के घरेलू टोटके की तरफ। इस घरेलू टोटके को तैयार करने के लिए आपको सबसे पहले दो चीज़ें चाहिए होंगी। आपने अपने साथ कोई बड़ा मॉल है या फिर सब्ज़ी की दुकान है, कुछ भी है, तो आपने वहाँ से दो चीज़ें लेनी है। नंबर एक कद्दू, नंबर दो टींडा। सही हो गया। गोल वाला कद्दू आपने लेना है। एक तो होता है लौकी, आपने लौकी नहीं लेना, आपने गोल वाला जो कद्दू होता है वो लेना है। सही हो गया। अगर आप 10 दिन के लिए लेके रखना चाहते हैं तो फिर आप 10 कद्दू ले लीजिएगा और 10 टिंडे आप ले लीजिएगा। अगर आप 5 दिन के लिए लेके रखना चाह रहे हैं तो आप 5 कद्दू ले लीजिएगा और 5 टिंडे ले लीजिएगा। सही हो गया। ये आपकी अपनी मर्ज़ी के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन एक टाइम बनाने का तरीका मैं आपको बता रही हूँ। एक टाइम के बनाने का तरीका ये है कि एक आपने रात के टाइम या दिन के 4 से 5 बजे के टाइम, लेकिन हाँ सबसे पहले मैं आपको ये बात बता दूं कि ये घरेलू टोटका चाहे आप सेकंड टाइम इस्तेमाल करें या आप शाम के टाइम इस्तेमाल करें, लेकिन आपका पेट खाली होना चाहिए। सही है, आपने खाना खाया पिया हुआ ना हो। सही, जब आपका पेट खाली हो तब आपने इस्तेमाल इसको करना है। आपने एक कद्दू लेना है, सही है, इसको आपने धो लेना है। टिंडा है एक, इसको भी आपने धो लेना है। इन दोनों का आपने छिलका नहीं उतारना, नॉर्मल नॉर्मल साइज में ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में आपने इन दोनों को काट लेना है। काट लेने के बाद आपने इनको पतीली के अंदर डाल देना है। अब इस पतीली के अंदर आपने छोटे साइज़ के जो कप होते हैं, इतने जो नॉर्मल साइज़ के कप होते हैं, ये आपने 5 पानी के भर के इसी पतीली के अंदर डाल देने हैं। 5 कप पानी के भर के आपने इस पतीली के अंदर डाल देने हैं। उसके बाद हल्के चूल्हे की आग जो है आपने जला देनी है। अब इनको आपने पकने के लिए रख देना है। सही होगी। जब ये पक पक के पानी सारा सूख जाए, 4 कप पानी सूख जाए और 1 कप पानी रह जाए टिंडे और कद्दू के अंदर, तब आपने चूल्हा कर देना है बंद। सही है। उसके बाद इस पानी को आपने नीम गर्म होने के लिए रख देना है। जब ये नीम गर्म हो जाए, आपके पीने के काबिल हो जाए, तो आपने इसको छान लेना है। जो कद्दू हैं वो आपने फेंक देने हैं, जो पानी है इसका कद्दू अगर आप इसका सालन बनाना चाहें, किसी गोश्त में डालना चाहें, वो आप डाल सकते हैं। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसको वेस्ट कर सकते हैं। अगर पकाना चाहें तो आप पका सकते हैं, लेकिन हमें इसकी चाहिए होगी यखनी। हम इसको यखनी का नाम दे सकते हैं, ग्रीन टी आप बोलना चाहें इसको ग्रीन टी का ग्रीन टी का नाम भी दे सकते हैं। आपने इसको छान लेना है। जो कद्दू है इस्तेमाल करना चाहें इस्तेमाल करना चाहें, जो भी आपको वो आप कर लीजिएगा, लेकिन ग्रीन टी जो है, यखनी जो है, ये आपने घूंट भर भर के पी लेनी है। पी लेने के बाद तकरीबन 1 घंटे तक आपने कुछ नहीं खाना। 1 घंटे के बाद आप कुछ भी खा पी सकते हैं। सही हो गया। लेकिन इस दौरान कोशिश कीजिएगा, अगर आप बहुत ज़्यादा मीठा खाते हैं तो मीठा खाने से परहेज़ कर दें। अगर आप बहुत ज़्यादा चिकनाहट वाली चीज़ें खाते हैं तो उनसे आप परहेज़ कर दें। अगर आप बिरयानी वगैरह बहुत ज़्यादा खाते हैं तो उससे भी आप परहेज़ कर दें। अगर आप कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह बहुत ज़्यादा पीते हैं तो उनसे भी आप परहेज़ कर दें। अगर मुकम्मल तौर पे नहीं छोड़ सकते हैं तो थोड़ा थोड़ा बेशक खा लिया करें ज़बान के टेस्ट के लिए, लेकिन पेट भर के ना खाएं। और इसके अलावा अगर आप पेट भर के खाना खाने का शौक़ रखते हैं तो ये शौक़ भी अपना ख़त्म कर दें। सही हो गया। खाना जितना हो सके चबा कर खाया करें और कम खाना खाया करें। और पानी जो है, पानी बैठ कर पिया करें और पानी घूंट भर भर कर पिया करें। जो लोग अमूमन देखा गया कि जो लोग खाना खाने के बाद पानी ऐसे गटागट पीते हैं या वैसे खड़े होकर गटागट पानी पी जाते हैं, मतलब गिलास या बोतल बाद में उनके हाथ में लगती है, मुंह को लग के पहले ख़त्म, ये अपनी जान के ऊपर आप लोग जुल्म करते हो। और इसके अलावा जो खाना खाने के बाद आप पानी पी लेते हो या कुछ भी पी लेते हो, ये भी अपने ऊपर आप बहुत बड़ा जुल्म करते हो। सही हो गया। तो ये भी ना आप लोग किया करो, खाना चबा कर खाया करो। और इसके अलावा जो है जितना भी हो सके अगर आप लोग आप लोगों को घर का खाना जो है दस्तयाब है, आपको मिलता है घर का खाना, तो कोशिश किया करो बाहर के खाने से अवॉइड किया करो, जितना हो सके घर का खाना खाया करो। घर के खाने से सेहत होती है। बाहर के खानों का हमें क्या पता वो किस तरह से बने हुए हैं, सही बने हुए भी हैं या नहीं बने हुए, तो इसलिए बाहर के खानों के ऊपर रिस्क ना लिया करो, जितना हो सके घर का खाना खाया करो और कम खाया करो। सही हो गया। बाकी अगर आप सबको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, सदका जारिया समझ के। और बाकी अगर आप इस घरेलू टोटके को इस्तेमाल करें तो इस टोटके का जो रिव्यू है वो लाजमन इस वीडियो के नीचे शेयर आप लोगों ने करना है। बाकी अगर आप ये वीडियो यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं तो उसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को वहाँ पर भी लाइक कर दीजिएगा। अगर ये वीडियो आप यूट्यूब फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो इसको फॉलो, लाइक, शेयर करना मत भूलिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट किसी बहुत ही अच्छे टॉपिक के साथ। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।